दोस्तों नमस्कार, मैं Pt Subhash chand mishra, हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सबको बताने वाला हूं बहुत ही चमत्कारी उपाय। दोस्तों हर तीन साल बाद यानी तीन वर्ष बाद पुरुषोत्तम महीना आता है और इस बार सावन का महीना दो है, सावन का महीना पुरुषोत्तम महीना है। तो दोस्तों इस बार पुरुषोत्तम सावन अमावस्या सोलह आठ दो हज़ार तेईस को है। अमावस्या के दिन का एक बहुत ही चमत्कारी उपाय बताने वाला हूं। यह उपाय का लाभ क्या है जानकर आप हैरान होंगे। दोस्तों यह उपाय करने से कैसा भी शत्रु हो, गुप्त हो या प्रत्यक्ष हो, नज़र दोष लगी हो या हाय दोष लगी हो या व्यापारिक बंधन हो या विशेष ग्रह दोष भी हो, इन सभी दोषों का निवारण कर देगा। बस करना क्या है, एक छोटा सा उपाय। तो दोस्तों बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों सोलह आठ दो हज़ार तेईस को प्रातः सुबह दो कनेर के फूल लाना है। कनेर का फूल का आपको पता ही होगा, इस वीडियो में भी मैंने दर्शाया है। दो कनेर के फूल लेने हैं और एक लोटा जल लेना है। दोस्तों एक गिलास गन्ने का रस लेना है। अपने नज़दीकी किसी भी शिव मंदिर में जाना है। दोस्तों फूल हाथ में लेकर के भगवान शिव का ध्यान करते हुए अपनी मनोकामना रखें और शिवलिंग के ऊपर चढ़ा दें। उसके बाद शिव पंचाक्षर मंत्र से ओम नमः शिवाय से जल चढ़ाएं। उसके बाद एक गिलास गन्ने का रस चढ़ाएं। दोस्तों गन्ने का रस चढ़ाने के बाद आपने शुद्ध जल से स्नान कराना है। उसके बाद माथा टेकना है, नमस्कार करना है और अपनी मनोरथ रखते हुए भगवान शिव के चरणों में अपने घर जाना है। दोस्तों इस उपाय के करने से आपके घर में बरकत होगी, धन में लाभ होगा, शत्रु पर विजय होगी और सभी मंगल मनोकामना पूर्ण होगा। दोस्तों यह बहुत ही चमत्कारी उपाय है, एक बार अवश्य करें। ऐसा मौका, ऐसा समय बहुत मुश्किल में मिलता है, इसलिए कि पुरुषोत्तम महीना कोई ज़रूरी नहीं है कि सावन का महीना ही आएगा। तो दोस्तों इस बार सोलह अगस्त दो हज़ार तेईस को सावन के महीने का पुरुषोत्तम महीना का अमावस्या है। इस दिन आपने यह उपाय करना है। इस उपाय को करने के बाद आप इसका लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों भगवान शिव की कृपा के लिए कमेंट में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखें।